तुमने जरा सा तकलीफ आया, जरा सा कष्ट हुआ, कुछ भाव आया, थोड़ा धन की कमी पड़ी, तुमने नारायण को याद करा, लक्ष्मी को याद करा, तुमने ब्रह्मदेव को याद करा, इंद्र को याद किया, सब कुछ करा, पर जीवन में थोड़ा सा दुख आया, थोड़ा शरीर में कष्ट आया, थोड़ी सी तकलीफ आई, तो सबसे पहले ब्राह्मण यदि कहेंगे तो एक ही बात कहेंगे कि महामृत्युंजय का पाठ करवाइए। कोई ये नहीं बोलता कि कनक धारा करवाइए, श्री सूक्त करवाइए, पुरुष सूक्त करवाइए, या भगवान विष्णु का कोई अनुष्ठान करवा लीजिए, या रामरक्षा स्तोत्र का पाठ करवा लीजिए। पर अगर ब्राह्मण कहेंगे, किसी भी विद्वान ब्राह्मण से पूछोगे, किसी भी पंडित जी से पूछोगे, तो वो यही कहेगा कि आप महामृत्युंजय का पाठ कराइए। क्यों? क्योंकि ब्राह्मण को ये बात ज्ञात है कि ब्रह्मा ब्रह्मलोक में रहते हैं, वैकुंठ में भगवान विष्णु रहते हैं, इंद्रलोक में इंद्र निवास करते हैं, पर मृत्यु लोक का अगर कोई देव है तो महादेव है। और जो नजदीक में रहता है, जो अपने घर में रहता है, अपने परिवार में रहता है, वो तुरंत आकर खड़ा हो जाता है। वो तुरंत सम्मुख आ जाता है, वो स्वयं सामने। अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, काल उसका क्या बिगाड़े, जो भक्त हो महा काल का। जो भगवान शंकर की आराधना कर रहा हो, शिव का स्मरण कर रहा हो, भगवान शंकर के नाम स्मरण में लगा हुआ हो, जो भगवान शिव के नाम जाप में लगा हुआ हो, उसका कुछ बाल भी बांका नहीं होता।